नमस्कार विद्यार्थियों, गत व्याख्यान में हमने लोक का सामाजिक समझौता सिद्धांत पढ़ा था। उसी सामाजिक समझौता सिद्धांत का तीसरा महत्वपूर्ण स्तंभ जिसको कहा जाता है, वो विचारक है रूसो। तो रूसो का सामाजिक समझौता सिद्धांत भी मूलतः सामाजिक समझौते के ऊपर आधारित है कि किस तरह से व्यक्तियों ने मिलकर आपस में समझौता किया और उसके परिणाम स्वरूप राज्य नामक संस्था की उत्पत्ति हुई। रूसो के बारे में यह कहना कोई बड़ी बात नहीं है कि आधुनिक युग को लाने वाले समस्त मार्गों के द्वार पर हम रूसो को खड़ा पाते हैं। रूसो को स्वतंत्रता और लोकतंत्र का अग्रदूत भी कहा जाता है। उन्होंने ये प्रसिद्ध वाक्य लिखा कि मनुष्य स्वतंत्र उत्पन्न होता है और सर्वत्र वह जंजीरों से जकड़ा हुआ है। तो आज भी जब स्वतंत्रता की बात आती है तो रूसो सबसे पहले हमें याद आते हैं, यानी रूसो एक तरह से स्वतंत्रता का सिंहनाद है। इन्होंने वैसे तो बहुत सारी महत्वपूर्ण रचनाएँ लिखी थी और उन रचनाओं में जैसे discourses on the moral effect of the arts and sciences या discourses on the origin of inequality. लेकिन जो महत्वपूर्ण उनकी पुस्तक है वो है कॉन्ट्रैक्ट सोशल, जिसे सोशल कॉन्ट्रैक्ट भी कहा जाता है, और द इमाइल भी इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक मानी जाती है। वैसे हम देखें तो रूसो के विचारों पर जॉन लॉक और प्लेटो का स्पष्ट प्रभाव भी हमें देखने को मिलता है। रूसो का जन्म 28 जून 1712 को जिनेवा में हुआ था और इनके पिता का नाम आइजक रूसो था, जो धार्मिक अत्याचारों के कारण फ्रांस से भागकर जिनेवा चले गए थे। रूसो का जब हम सामाजिक समझौता सिद्धांत पढ़ते हैं तो उसमें सबसे पहले जिस तरह से हॉब्स और लॉक ने व्यक्ति के या मानव के स्वभाव की व्याख्या की है, वैसे ही रूसो ने भी सामाजिक समझौता सिद्धांत जब अपना दिया तो उसमें मुख्य निम्न बिंदुओं को अपने सिद्धांत का आधार माना, जिसमें मानव स्वभाव है, प्राकृतिक अवस्था, फिर उन्होंने बताए समझौते के कारण क्या है और समझौते के परिणाम स्वरूप राज्य का कौन सा स्वरूप अस्तित्व में आया।
जब मानव स्वभाव की हम बात करें तो रूसो की रचनाओं में मनुष्य का चित्रण एक ऐसे तनावग्रस्त व्यक्ति के रूप में है जिसका तनाव रहित अतीत एक तनाव मुक्त भविष्य का निर्माण करने की प्रेरणा देता है। इस तनावग्रस्त व्यक्ति की दो प्रवृत्तियाँ हैं, स्वार्थ और परमार्थ, जो आपसी कश्मकश में रहती है। इस तनाव में से चेतना का जन्म होता है और रूसो के अनुसार चेतना एक नेत्रहीन इच्छा है जो शुभ कर्म करना तो चाहती है, परंतु यह नहीं जानती कि शुभ कर्म क्या है। इसलिए मनुष्य की आत्मसिद्धि के लिए रूसो विवेक का सहारा लेता है। विवेक अच्छाई और बुराई में अंतर स्पष्ट करता है। इन तत्वों के आधार पर रूसो ने दो प्रकार के व्यक्ति का चित्रण प्रस्तुत किया। पहला अप्राकृतिक व्यक्ति जिसमें स्वार्थ और परमार्थ युद्धरत हैं, जिसकी चेतना अंधी है और वो विवेक पथभ्रष्ट है। ऐसा व्यक्ति लगातार भटकता रहता है। इसके विपरीत प्राकृतिक मनुष्य वह है जिसमें या तो तनाव पैदा ही न हुआ हो या जिसने शक्तिशाली विवेक और अडिग चेतना के द्वारा आत्महित और परमार्थ में सामंजस्य बिठा लिया। रूसो ने जो मानव स्वभाव की व्याख्या की है, उसमें उन्होंने इस तरह से कहा कि आदिम मनुष्य एक ऐसा व्यक्ति था जिसमें ना तो तनाव था और वह प्रसन्न और संतुष्ट भी था। पेड़ पौधों और पशु पक्षियों की तरह वह पैदा होकर प्राकृतिक रूप से ही समाप्त हो जाता था। रूसो ने मनुष्य के स्वाभाविक रूप से उसे अच्छा, सुखी और सीधा, चिंता रहित, स्वस्थ, शांति प्रेमी और एकांत प्रिय बताया प्राकृतिक अवस्था में। इस विषय में रूसो का विचार हॉब्स और लॉक दोनों से भिन्न है, क्योंकि हॉब्स ने कहा मनुष्य स्वभाव से बहुत ही बुरा है और लॉक ने कहा था मनुष्य अनुशासित और बहुत ही अच्छा व्यक्ति है। रूसो प्राकृतिक दशा में नैतिकता के ऐसे उच्च विकास को भी असंभव मानता है। अतः दोनों विचारों को गलत मानते हुए रूसो ने आदिम मनुष्य को पशुतुल्य, निष्पाप, निर्दोष तथा स्वाभाविक रूप से अच्छा माना। लेकिन सभ्यता के उदय और विकास के साथ साथ ही मनुष्य की तनावग्रस्तता बढ़ती गई। रूसो के विचार में समकालीन सभ्यता एक तनावग्रस्त ग्रस्त सभ्यता है।
मनुष्य को प्रफुल्लित रखने वाला बाग नहीं है ये सभ्यता, बल्कि एक कैद है। इसलिए मनुष्य की इच्छा है कि वह एक ऐसी सभ्यता का निर्माण करे जो प्राकृतिक मनुष्य की सभ्यता हो और जहाँ उसके स्वार्थ और परमार्थ में चेतना और विवेक के अनुसार समन्वय हो सके। तो जब हॉब्स ने प्राकृतिक अवस्था को बर्बर बताया, लोक ने आदर्श बताया और रूसो ने मानव के स्वभाव के आधार पर उसे आदर्श बर्बर बताया। तो मानव के स्वभाव की बात जब रूसो करते हैं तो उन्होंने बताया मनुष्य स्वभाव से पहले तो अच्छा होता है, लेकिन बाद में सभ्यता के विकास के साथ साथ वो स्वार्थी और हिंसक, क्रूर, ईर्ष्यालु, एक दूसरे से या एक दूसरे को नीचा दिखाने वाला हो जाता है। तो मानव स्वभाव की जो चर्चा उन्होंने की है, उसी के आधार पर रूसो प्राकृतिक अवस्था का भी चित्रण करते हैं। क्योंकि मनुष्य का स्वभाव पहले अच्छा था, बाद में बुरा हो जाता है, इसी तरह से प्राकृतिक अवस्था भी पहले अच्छी थी, लेकिन बाद में बुरी हो जाती है। प्राकृतिक अवस्था एकाकी, नैतिक, अनैतिक भावनाओं से मुक्त, निस्वार्थ, संपत्ति और परिवार से रहित आदिम स्वर्ण युग की स्वर्गीय दशा में व्यक्ति रहता है और प्राकृतिक अवस्था के व्यक्ति के लिए रूसो आदर्श बर्बर शब्द का प्रयोग करता है, जैसा कि मैंने बताया। क्योंकि प्रारंभ में व्यक्ति एक एक भोले और अज्ञानी बालक की भांति होते हैं जो सादगी और परम सुख का जीवन व्यतीत करता था। धीरे धीरे प्राकृतिक अवस्था में परिवर्तन आता है और ये जो अनैतिक या सद्गुण की अवस्था थी उसमें बदलाव आ जाता है, क्योंकि जैसे जैसे सभ्यता का विकास होता है वैसे वैसे व्यक्ति स्वार्थी होता जाता है। धोखाधड़ी और युद्ध की अवस्था प्रारंभ में बिल्कुल नहीं होती है, क्योंकि अनैतिकता का बोध तो तब होता है जब मनुष्य में किसी उच्च गुण के समझने की क्षमता हो, उच्च गुणों का वह दिग्दर्शन करता है। धोखाधड़ी की प्रवृत्ति भी तब जागती है जब उसमें हिसाबी बुद्धि का उदय होता है। यह प्राकृतिक अवस्था में नहीं थी, लेकिन बाद में सभ्यता के विकास के साथ साथ यह अवस्था परिवर्तित होते हुए एक बुरी अवस्था में पहुंच जाती है। तो रूसो द्वारा चित्रित प्राकृतिक अवस्था न तो हॉब्स के समान सभी का या सभी के विरुद्ध युद्ध की थी, न ही लोक की भांति शांति व सदिच्छा की अवस्था थी। वह ऐसी दशा थी जिसमें व्यक्ति पशु जैसा अकेला जीवन बिताता था।
और धीरे धीरे विकास के साथ, सभ्यता के विकास के साथ व्यक्ति पर परतंत्र होता जाता है। रूसो ने कहा भी है कि व्यक्ति स्वतंत्र पैदा होता है, लेकिन वो सर्वत्र बेड़ियों से झगड़ा रहता है। तो प्राकृतिक अवस्था के बाद हम देखते हैं, क्योंकि पहले अच्छी अवस्था थी, बाद में बुरी अवस्था हो जाती है और लोग पशुवत जीवन जीते हैं, वही लड़ाई झगड़े बर्बर अवस्था हो जाती है, जैसा कि हॉब्स ने चित्रण किया था। तो प्राकृतिक अवस्था बाद में बुरी हो जाती है, इसलिए मनुष्य फिर समझौते की तरफ बढ़ता है। समझौते के कारण की यदि हम चर्चा करें तो रूसो ये कहते हैं कि प्राकृतिक अवस्था आदर्श अवस्था थी, जहाँ मनुष्य एक मासूम, निर्दोष और निर्मल पंछी की तरह प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लेता हुआ स्वच्छंदतापूर्वक विहार करता हुआ मस्त जीवन व्यतीत करता था। उसे किसी प्रकार की चिंता भी न थी और उसका जीवन शांतिपूर्ण और सुखी था। परंतु यह स्वर्णिम अवस्था अधिक दिनों तक कायम न रह सकी और मानव के ज्ञान में वृद्धि हुई। मनुष्य को अग्नि का ज्ञान हुआ, हथियार बनाना सीखा, घुमक्कड़ हो गए, घुम घुमक्कड़ और वंचर जीवन है वो छूट गया, वो एक निश्चित स्थान पर बसने लगे और व्यक्तिगत संपत्ति की मान्यता अस्तित्व में आई, परिवार की मान्यता अस्तित्व में आई, कलह, द्वेष, हिंसा और युद्ध का प्रादुर्भाव हुआ। संपत्ति संबंधी सर्प मानव समाज में पैदा हो गया और उसकी सुख शांति जाती रही। संपत्ति के कारण धनी और निर्धन का भेद भी उत्पन्न हुआ और स्वाभाविक समानता, स्वतंत्रता व्यक्ति की जाती रही। बुराइयाँ समाज में उत्पन्न हो गई, व्यक्ति एक दूसरे का दुश्मन हो गया, संपत्ति का भूखा, स्वार्थी, घमंडी हो गया। अतः सभ्यता और सभ्य समाज, विज्ञान, संपत्ति आदि मनुष्य के दुश्मन है, ऐसा रूसो मानते हैं। तो स्वतंत्रता के जाती रही संपत्ति के प्रादुर्भाव के साथ ही और धीरे धीरे वही अवस्था हो गई जिसका जिक्र हॉब्स करते हैं। तो लोग परेशान हो गए, परतंत्र हो गए, जीवन सुख पूर्वक नहीं रहा। इसलिए रूसो का उत्तर था कि प्रकृति की ओर चलो, हमारा अज्ञान, हमारा भोलापन, हमारी गरीबी लौटा दो, हम स्वतंत्र हो जाएँगे, ऐसे रूसा रूसो के विचार थे। तो जब प्राकृतिक अवस्था की तरफ लौटना असंभव था तो उन्होंने ये कहा कि सभी लोगों ने मिलकर एक समझौता किया। ये समझौता कैसा था, इसके बारे में रूसो बताते हैं।
तो अब हम ये देखते हैं कि सामाजिक समझ सॉरी, सामाजिक समझौता और राज्य का स्वरूप के बारे में रूसो क्या कहते हैं। वैसे युद्ध और संघर्ष के वातावरण का अंत अंत करने के लिए रूसो एक सामाजिक समझौते की कल्पना करता है। सभी व्यक्ति एक स्थान पर एकत्रित हुए और उनके द्वारा संपूर्ण अधिकारों का समर्पण भी किया गया, किंतु अधिकारों का यह समर्पण किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं था, वरन समूह संपूर्ण समाज के लिए था। तो रूसो के अनुसार मनुष्यों ने आपस में एक समझौता किया और इस समझौते में सभी व्यक्तियों ने भाग लिया। प्रत्येक व्यक्ति अपने अधिकारों को किसी व्यक्ति विशेष को अर्पित न कर संपूर्ण समाज को अर्पित करता है और इस प्रकार यह समझौता लोगों के निजी स्वरूप और सामूहिक स्वरूप के मध्य होता है। रूसो की कल्पना के अनुसार व्यक्ति ये घोषणा करता है कि हम में से प्रत्येक अपने व्यक्तित्व और सभी शक्तियों को सामान्य रूप से सार्वजनिक इच्छा के सर्वोच्च निर्देशन के अंतर्गत रखेंगे और हम संयुक्त रूप से सार्वजनिक इच्छा के निर्देशन में कार्य करेंगे। तो समझौता करने वाले प्रत्येक व्यक्ति के व्यक्तिगत व्यक्तित्व के स्थान पर सामूहिक बनाने की प्रक्रिया शुरू हो गई। इस तरह से सभी सदस्यों ने मिलकर एक समाज की स्थापना की और इसी के साथ सरकार की स्थापना भी हो जाती है। समस्त व्यक्तियों के बने संगठन से बने इस सार्वजनिक व्यक्ति को पहले नगर कहते हैं, फिर गणराज्य कहते हैं और जब सक्रिय होता है तो संप्रभु तथा ऐसे ही अन्य निकायों से इसकी तुलना करके करने पर इसे शक्ति भी कहते हैं। तो इस तरह से राज्य को सामान्य इच्छा कहा जाता है। तो संप्रभुता की अभिव्यक्ति रूसो के अनुसार सामान्य इच्छा में होती है। सभी व्यक्ति इसके अधीन कार्य करते हैं और प्रत्येक नागरिक का संप्रभुता में एक भाग होता है तथा साथ ही वह जानता भी है क्योंकि उसे कानून को मानना पड़ता है, क्योंकि स्वयं ने उन्होंने संप्रभु को स्वीकार किया और बनाया है। तो इस तरह से हमें रूसो के दर्शन में जनप्रिय संप्रभुता और लोकतंत्रीय सरकार के दर्शन होते हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण विचार हैं। तो इस तरह से रूसो ने मानव स्वभाव, प्राकृतिक अवस्था और इसी के साथ जो राज्य का स्वरूप, जनप्रिय संप्रभुता का स्वरूप उन्होंने बताया, वो राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। धन्यवाद।